अल्लो फ्रेंड्स अस्सलाम अलेकूम वेलकम टू रुमानास कीचन आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पनील चीली की रेसिपी तो आइए स्टार्ट करते हैं एक बोल ले लिया है मैंने 250 ग्राम पनील ले लिया है उसे थोड़े बड़े पीसिस में कट कर लिया है मैंने अब मैं दो चमज कॉन फ्लोर एड़ कर देती हूं इसमें हाफ टी स्पून लाल मिज का पाउडर नमक स्वाद नुसार और हाफ टी स्पून कस्मिरी रेड चिली पाउडर और थोड़ा पानी ले लिया है मैंने दो टेबल स्पून के करीब इसे अच्छे से हम कोट कर लेंगे इसे मेरिनेट करकर इसको थोड़ी दिर के लिए हम ढख कर साइट कर लेंगे एक पैन ले लिया है मैंने इसमें दो टेबल स्पून ओईल नाग दिये हैं अभी जो पनीर हमने कोट करके रखा हुआ है उसे हम फ्राइ कर लेंगे पनीर चिली के लिए तेल अच्छे से गरम हो चुका है अब हम पनीर एड करेंगे पनीर हम एक इत करकर ही नाखेंगे ताकि पनीर एक दुसरे के साथ स्टिक न हो जाए अब मैं इसे पलट देती हूँ सबको एक साइड हो चुकी है अब मैं आप एक उसे को अब मैं आप přेहम राइ कि पनीर सब हो चुके हैं गोल्डन ब्राउं तो मैं एक बिस में निकाल लेती हूं इसे फिर आपको बताती हूं कि कैसे हुआ है देखिया हूं देखिया हूं देखिये कितने मस्त हुए ना मैंने ग्लास ले लिया है इसमें मैं दो चम्मच कॉन फ्लोर चीली सॉस दो चम्मच डाल देती हूं सॉया सॉस एक चम्मच डाल देती हूं कैचप दो चम्मच डाल देती हैं और थोड़ा सी पानी डाल कर अच्छे से यह सब चीजों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी यह लंप स्प्री हो जाना चाहिए गाल धेती शाव मेंच वगोरजा की देखिए मैं आपको बताती हू अगर पानी की जरूरत और आपको से पलं जाष कर सकते हो आ इस अच्छे से मिक्स कर लेना है लेकिए मैं आपको बता हूं अभी तोटता लिद् फ्री होना चाहिए देखिए मैं आपको बता हूँ और अगर पानी की जरूत लगे आपको ताप डाल सकते हो लेकिन एक भी लंस नहीं होना चाहिए लंस फ्री होना चाहिए ठीक है मैंने भी एक बड़ा प्यास बड़ा कैपसिकम लसन और लिली मुज ले ली है प्यास को मैंने थोड़ा बड़ी साइज में चॉप कर लिया है कैपसिकम को भी थोड़े बड़ी साइज में चॉप कर लिया है और लसन और लिली मुज को बारिक चॉप करकर एक एक टेबल स्पून लिया है अब मैंने एक पेल ले लिया है और उसमें मैंने जो अभी फ्राइ किये थे पनीर वही तेल है और उसमें थोड़ा सी मैंने बटर एड़ कर दिया है अब मैं इसमें प्याज डाल देती हूं यह थोड़ा सी में मिक्स करूंगे उसके बाद जो कुछ भी मैंने चौप किया हुआ बता है आपको वह सब में डाल देती हूं प्याज लस्टन लिली मेंज और हमें इसे गोल्डन राउंड नहीं करना है हमें इसे जस्ट हाई फ्लेम पर थोड़ा सा ही पकाना है यह कि चाइनीज आईटा में थोड़ा क्रंची नेस तो रहनी चाहिए यह सिर्फ थोड़ा सी पक जाए वहीं तक हमें पकाना है इसमें प्याज और कैप्सिकम थोड़ा मोटा मोटा ही कातना है कर दोड़ा मोटा है और अब जो मैंने भी बैटर बना कर आपको बताया था वह मैंने एड़ कर दिया है उसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं इसमें थोड़ी से पानी डालेंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें थोड़ा नमक एड़ कर दिया है और नमक देखकर ही एड़ करें क्योंकि सुरा सोस में भी थोड़ा सॉल्टीनेस आती है और यह मैंने एक चम्मज लाल मिर्च नाक दी है आप कम मिर्च वाला खाना पसंद करते हैं तो फिर आप मझ डालिए नगर थोड़ा स्पाइसीनेस आपको पसंदे तो आप डाल सकते हो प्राइब टेंके हमने सोया सॉस भी डाला है यह नी मिर्च भी डाले और यह भी मैंने थोड़े मिर्च रहा के दी हैं और आप अब है सब्सक्राइब अब इसमें जो पनीर फ्राइब किये हैं वो डाल देती हूं और इस अच्छे सी मिक्स कर लूँगी पनीर के अपर ये पूरा जो हमने जो ग्रेवी तैयार कि हो सब कोठ हो जानी चाहिए पनीर के अपर ऐसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम अब इसमें कस्तुरी मेथी थोड़ी डाल देती हूं अब पनीर ज्यादा ड्राय ना हो जा इसलिए मैं थोड़ा पानी डाल देती हूं दो चम्मज पानी डाल दिया है मैंने अब इसे ढख कर स्लो फ्लेम पर फाइन इस तक हम कूप करेंगे ताकि इसके जो फ्लेवर हो सब पनीर के अंदर आ जाए इसलिए हम ढख कर पकाएंगे इसे कि कुए हमने जो कस्तुरी मेथी और वगेरा डाली है तो इसका पूरा फ्लेवर इसमें आ जाना चाहिए और अभी मैं आपको खोल कर बताऊंगी इतने मस्त बनते हैं पनेटिली आप रेस्टोरांट में भी खाना भूल जाएंगे इतने मस्त यम बनते देखिए सोड इलिस देखिए यह सब पूरी ग्रेवी इसके अपर कोट हो चुकी है पनीर के उपर देखिए और है ना यह रेस्टोरांट स्टाइल मैं आपको डिस में लेकर दिखाती हूं देखिए और यह इतने सॉफ्ट होते हैं और बहुत ही मस्त बनते हैं देखिया वाव सो यमी ना ता आप भी बनाई आपके घर पर और मुझे कमेंड करकर जरूर बताना के कैसे बने थे और मैं आपको गैरंटी देती हूं ऐसा पनीर आपने खाया नहीं होगा और मेरी रैसीपी बिल्कुल डिफ्रेंट है देखिये देखिये आप मैं फोक में लेकर दिखाती हूं आपको देखिये किते मस्ता है थेंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो अस्सलाम अलेकूं बाई बाई